हेलो दोस्तों, Kamai Ka Adda यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज यहाँ पर हम बात करेंगे इंडिया के अंदर हाइड्रोजन एनर्जी मैन्युफैक्चरिंग करने वाले कंपनीज के बारे में, जो आप सभी को मल्टीबैगर रिटर्न यहाँ पर कमाकर देने की पूरी एबिलिटी रखते हैं। क्योंकि ये कंपनी अभी यहाँ पर जो ग्रीन हाइड्रोजन के बिजनेस के अंदर इनिशियल स्टेज में है, यानी अभी इनके अंदर ग्रोथ होना काफ़ी बाकी है और उसका फ़ायदा आप यहाँ पर ले सकते हैं। अभी सभी के माइंड में सवाल आएगा कि सर जो यहाँ पर ग्रीन हाइड्रोजन की बात हो रही है तो इसकी उतनी डिमांड बढ़ेगी क्या? तो डेफिनेटली डिमांड बढ़ने वाली है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर गवर्नमेंट भी लगातार पीएलआई स्कीम के अंडर बहुत से बेनिफिट्स प्रोवाइड कर रहे हैं और अभी भी लेटेस्ट अपडेट आ चुके हैं ग्रीन हाइड्रोजन एनर्जी के लिए। एंड पहले भी बहुत से अनाउंसमेंट किए गए हैं जिसका फ़ायदा यहाँ पर कंपनीज को मिलेगा। ऐसे बहुत से कंपनीज है इंडिया में जो ग्रीन हाइड्रोजन मैन्युफैक्चरिंग भी कर रहे हैं और कुछ कंपनीज ऐसे हैं दोस्तों जो ग्रीन हाइड्रोजन मैन्युफैक्चरिंग के लिए हज़ारों करोड़ों का फंड लेकर आ चुके हैं। बोले तो इनके अंदर बड़े धमाके होने वाले हैं, इसलिए यहाँ पर हमें ऐसे स्टॉक पर फोकस रखना पड़ेगा। और सिर्फ मैं पाँच से छः ही कंपनीज के बारे में बात करने वाला हूँ जिनके अंदर पोटेंशियल दिखाई देता है। तो चलिए स्टार्ट करते दोस्तों। वीडियो अच्छा लगे, मेरे एफर्ट पसंद आए तो ज़रूर लाइक सब्सक्राइब करना, क्योंकि आने वाला समय काफ़ी ब्राइट रहने वाला है ग्रीन हाइड्रोजन स्टॉक्स क्या यहाँ पर इंडिया के अंदर। यहाँ पर आपको पहले मैं बताना चाहूँगा कि ग्रीन हाइड्रोजन जो एनर्जी है उसका यूज़ क्या है, क्योंकि सभी को सवाल तो आता ही है कि ये जो ग्रीन हाइड्रोजन है कहाँ पर आता है यूज़ में। तो देखिए, फ्यूल कार के लिए भी यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, एयरशिप्स के लिए भी, एंड स्पेसशिप जो होते हैं उनके लिए भी। एंड ऐसे बहुत से ट्रक, कार, व्हीकल बन रहे हैं जिनके अंदर दोस्तों यहाँ पर जो ग्रीन हाइड्रोजन का यूज़ कर कर उसे यहाँ पर रन किया जा रहा है। यानी फ्यूचर कितना ब्राइट है आप इसका अंदाज़ा या अपडेट से लगा सकते हैं ग्रीन हाइड्रोजन का। अभी कंपनियों के बारे में बात करते हैं। यहाँ पर हम फर्स्ट कंपनी के बारे में बात कर रहे हैं, उसका नाम है KPIT टेक्नोलॉजी। अभी यहाँ पर बहुत से लोग चौंक जाएंगे और कहेंगे सर ये तो हमें पता भी नहीं था, बट दोस्तों बिल्कुल ये चीज़ें हो रही है। आप देख सकते हैं KPIT conduct successful trial runs of hydrogen fuel cell car. तो आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं, पूरे अपडेट्स आपको देखने को मिलेंगे। और ऐसा नहीं कि KPIT अलग नाम की कोई कंपनी है, KPIT टेक्नोलॉजी के बारे में ही मैं बात कर रहा हूँ और यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं।
यहाँ पर council of science scientific and industrial research जो सी एस आई आर जो है and K P I T technology successfully run trial of India's first hydrogen fuel cell. यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं। ये सभी अपडेट्स थोड़े पुराने हैं, बट मैं आपको बता रहा हूँ कि ये कंपनी काम कर रही है इस सेक्टर के अंदर, ये आपको मालूम होना चाहिए। और देखिए दोस्तों, ये तो खाली मैंने एक कंपनी बताई है, ऐसे बहुत से कंपनीज है जो डायरेक्टली इनडायरेक्टली हाइड्रोजन जो है उसके ऊपर काम कर रहे हैं, तो उसका फ़ायदा आप यहाँ पर ले सकते हैं। यहाँ पर आप दोस्तों चाहे तो एक और एक इंटरेस्टिंग कंपनी उसके बारे में भी यहाँ पर हम डिस्कस कर लेते हैं, जो देखिए ऑक्सीजन का मैन्युफैक्चरिंग करने में एंड वैरायटी ऑफ गैसेस के बारे में कंपनी काम करती है। और देखिए यहाँ पर ब्लू हाइड्रोजन, Green Hydrogen, ये जो अलग-अलग टाइप के जो हाइड्रोजन है उसके अंदर भी ये कंपनी बहुत ज़्यादा वेटेज प्रोवाइड कर रही है। और कंपनी का नाम क्या है देखिए, लाइन इंडिया, जो कोविड नाइन्टीन के टाइम पीरियड में बहुत ही ज़्यादा चर्चे में ये कंपनी थी। आप सभी को इसके बारे में अच्छा खासा पता होगा और इस कंपनी पर भी आपका अच्छा फोकस रहना चाहिए क्योंकि इसका फ्यूचर भी काफ़ी ब्राइट है। यहाँ पर आप देख सकते हैं लाइन इंडिया का जो शेयर है चार हज़ार तीन सौ चौंतीस रुपये पर ट्रेड कर रहा है और पिछले छः महीने में स्टॉक ने देखिए छब्बीस परसेंट और एक साल में पैंतीस परसेंट, पाँच सालों में रिटर्न देखिए इसके नौ सौ अट्ठाईस परसेंट के रिटर्न है। इसलिए ऐसे स्टॉक पर हमारी नज़र रहनी चाहिए। अभी नेक्स्ट कंपनी का नाम है देखिए यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, रिलायंस इंडस्ट्री। इसका भी यहाँ पर काफ़ी धमाकेदार परफॉर्मेंस रहा है Green Hydrogen के अंदर। अभी बहुत से लोगों को पता नहीं है बट ये एक्टिवली काम कर रहे हैं, इनका फ़ायदा आप ले सकते हैं। और मुकेश अंबानी जी ने भी बहुत बड़े धमाके करने की स्टार्टिंग कर दी है। 75,000 करोड़ रुपए वो ग्रीन एनर्जी सेक्टर में निवेश करने वाले हैं और उसमें से कुछ यहाँ पर करोड़ रुपीज़ वो 2025 तक भी Green Hydrogen का यहाँ पर प्रोडक्शन करने वाले हैं। देखिए आप देख सकते हैं उन्होंने यहाँ पर बताया भी। और साथ ही आप चाहे तो उनके एनुअल जनरल जो मीटिंग होते हैं उनके अंदर भी देख सकते हैं कि कितना बड़ा वो फंड Green Hydrogen energy के लिए निवेश कर रहे हैं। हो सके उतना ट्रायल यहाँ पर चल रहे हैं और अपने बिजनेस को एक्सपांड करने की तैयारी बिजनेसेस कर रहे हैं। नेक्स्ट कंपनी दोस्तों एन टी पी सी लिमिटेड, ये भी एनर्जी के बिजनेस में जानी मानी कंपनी है। भले ही दोस्तों इसके अंदर थोड़ा परफॉर्मेंस कम दिखाई दे बट कंपनी ने पूरे मार्केट में आग लगा दी है क्योंकि ये भी कंपनी काफ़ी अच्छे से वर्क कर रही है अपने फील्ड के अंदर। और यहाँ पर आप पढ़ भी सकते हैं, मैं आपको न्यूज़ भी बताने वाला हूँ। ये न्यूज़ बहुत यहाँ पर इम्पैक्ट करने वाले साबित होंगे क्योंकि न्यूज़ आकर चले जाती है उसके ऊपर सिर्फ और सिर्फ जो काम करने वाला कोई रहता है न्यूज़ के ऊपर वो कंपनी रहती है, क्योंकि कंपनी ने अनाउंस किया है ना कि हम पार्टनरशिप कर रहे हैं, हम बिजनेस चला रहे हैं, हम यहाँ पर नया प्लांट लगा रहे हैं, तो उसके ऊपर तो वही काम करेंगे। हमें भी यहाँ पर जो अपडेट्स आते हैं उसका फ़ायदा उठाना चाहिए। देखिए एनटीपीसी ग्रीन एनर्जी के अंदर बहुत अच्छा कोलैबोरेशन कर कर Green Hydrogen बनाने के लिए तैयारी कर रहे हैं। आप बहुत से ऐसे न्यूज़ पढ़ सकते हैं जो इनके लिए काफ़ी फेवरेबल है। ऐसे कंपनियों पर हमारी नज़र रहनी चाहिए। नेक्स्ट कंपनी दोस्तों जिसका नाम यहाँ पर गेल इंडिया, ये भी कंपनी सेटअप करी देखिए हाइड्रोजन प्लांट इन, यहाँ पर आप देख सकते हैं गुना में भी यहाँ पर वो लगा रहे हैं प्लांट, और ऐसे बहुत से प्लांट के ऊपर ये कंपनी काम भी कर रही है। तो आप यहाँ पर ज़रूर नज़र रख सकते हैं गेल इंडिया के ऊपर भी। और ये कंपनी सेटअप जो प्लांट कर रही है वो ऐसे ही नहीं, उनको पता है कि आने वाला समय काफ़ी ब्राइट है। चाहे तो आप यहाँ पर कंपनी के परफॉर्मेंस को भी देख सकते हैं। गेल इंडिया का शेयर चल रहा है सिर्फ सौ रुपये पर। फ्लक्चुएशन ज़रूर है इन कंपनियों में, आप सभी को ये मालूम भी है, बट ये जो एक्टिविटी कर रहे हैं वो सभी से अलग है और ये आने वाले समय में इनको बेनिफिट प्रोवाइड करेंगे। अभी एक ऐसा शानदार स्टॉक है देखिए जिसके अंदर निवेश करना फ़ायदेमंद है, और मैं लास्ट में आपको बताऊंगा भी कुछ कंपनीज के बारे में जिनके अंदर आप निवेश कर सकते हैं। लार्सन एंड टुब्रो, ये भी कंपनी Green Hydrogen के अंदर बहुत अच्छी वैल्यू रखती है। दो हज़ार चार सौ चौबीस रुपये पर ये शेयर चल रहा है और यहाँ पर हम इसके बारे में पंद्रह सौ से भी नीचे के प्राइस पर बात करते हैं। देख लीजिए ये स्टॉक ने कितना रिटर्न कमा कर दिया और पिछले पाँच सालों में कहाँ से कहाँ पर आया है। आपके आगे ही इसने रिटर्न जनरेट कर कर दिए और इसमें वैल्यू है आप यहाँ पर जानते ही है। और लार्सन एंड टुब्रो ने ऐसे बहुत से बड़े धमाके किए दोस्तों जिसका फ़ायदा यहाँ पर इसके शेयर होल्डर को मिल रहा है। इंडिया की सबसे बड़ी कंपनी बनेगी ये जो Green Hydrogen का मैन्युफैक्चरिंग इंडिया के अंदर करेगी, वो भी बल्क क्वांटिटी के अंदर। इसलिए तो इस कंपनी के अंदर पोटेंशियल काफ़ी दिखाई देता है। एंड मैं आपको यहाँ पर जो न्यूज़ है उसके बारे में बताना चाहूँगा जो गवर्नमेंट ने यहाँ पर अनाउंस किए। देखिए government line up incentive for green hydrogen production जो मेकिंग करने वाले कंपनीज है उनको आप सभी को ये जानकारी होनी चाहिए। और इसलिए मैं यहाँ पर बता रहा हूँ कि जो ministry of new and renewable energy है एम एन आर ई, उनके तरफ से इंसेंटिव दिए जा रहे हैं। साथ ही यहाँ पर आप देखेंगे नेशनल Green Hydrogen मिशन जो है उनके भी अंडर बहुत से यहाँ पर बेनिफिट और जो पीएलआई स्कीम के अंडर काम चल रहे हैं, तो आप सभी को इसका बेनिफिट लेने की कोशिश करनी चाहिए। अभी जो मैंने आपको कंपनीज़ के नाम बताए जैसे कि एनटीपीसी, यहाँ पर दोस्तों GAIL India, Larsen and Toubro, KPI technology, साथ ही रिलायंस इंडस्ट्री और दोस्तों यहाँ पर हमने बात की लाइन इंडिया के बारे में। ऐसे जो मैंने कंपनीज बताया उसमें से line India, KPIT technology, Larsen and Toubro और रिलायंस इंडस्ट्री ये सबसे डिमांडेड और शानदार कंपनीज है जिनके अंदर आपको वैरायटी ऑफ बिजनेसेस के फ़ायदे मिलेंगे। इसलिए आप यहाँ पर उन कंपनियों पर नज़र रखिए जिनके अंदर मल्टी सोर्स बिजनेसेस है। ऐसा नहीं कि सिर्फ एक ही बिजनेस पर डिपेंड है। तो आई होप आप समझ रहे हैं कि कौन से कंपनीज अच्छे हैं जिनका आप यहाँ पर फ़ायदा उठा सकते हैं। Thank you.